नमस्कार, मैं हूँ राजेंद्र धमीजा। आप देख रहे हैं मेरा चैनल sobhagya deep। Jyotish aur Upay इस श्रृंखला की प्रस्तुत है आज सैंतीसवीं कड़ी। जन्मपत्री है एक पुरुष की, सत्रह नौ उन्नीस सौ पचासी है जन्मतिथि। और देखते हैं इसमें प्रश्न है जो व्यक्ति का बिजनेस, हेल्थ और मैरिज से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न है, जीवन के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है तीनों। देखते हैं जन्म कुंडली क्या कहती है। दस नंबर लगन है मकर लगन, गुरु है चौदह डिग्री का लगन में, यानी कि नीच राशि में। तो इसकी चर्चा आगे करते हैं। उसके बाद में दूसरे स्थान में कोई ग्रह नहीं, तीसरे में कोई ग्रह नहीं, चौथे में राहु है सोलह डिग्री का, पांचवें में ग्रह नहीं है, छठे में ग्रह नहीं है, सातवें में कोई ग्रह नहीं है, और आठवें स्थान में जो ग्रह स्थित हैं वह है मंगल ग्यारह डिग्री, शुक्र है जीरो उनतालीस और बुध है छब्बीस डिग्री। नौवें स्थान में सूर्य है जीरो डिग्री उनचास मिनट और कन्या राशि में। दसवें स्थान में केतु और चंद्रमा है तुला राशि में, केतु है सोलह डिग्री, चंद्रमा है सात डिग्री। और ग्यारहवें स्थान में शनि है जीरो डिग्री, जीरो डिग्री दो मिनट वृश्चिक राशि में, और बारहवां स्थान खाली है, कोई ग्रह नहीं है। जो दशा चल रही है वह महादशा शनि की एक तीन दो हज़ार उन्नीस से एक तीन दो हज़ार अड़तीस तक, और वर्तमान में जो अंतर्दशा चल रही है वह है शनि में शनि चार तीन बाईस तक, उसके बाद में चलेगी शनि में बुध ग्यारह ग्यारह चौबीस तक। देखते हैं क्या परिस्थितियां हैं जन्मपत्री में। पहला जो स्वास्थ्य, व्यवसाय और दाम्पत्य जीवन या विवाह, इनके बारे में क्या कहती है जन्म कुंडली। लग्न में गुरु है नीच राशि में, मकर में, जो बहुत अच्छा इंप्रेशन होता है ऐसे व्यक्ति का जिसका गुरु जो नीच राशि का होता है। जितना जो उसके पास में धन होता है या जो भी जो भी उसकी परिस्थितियां होती हैं वह उससे बहुत अच्छा प्रभाव देता है, बहुत अच्छा दिखाई देता है। जो तो फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अच्छा हुआ। उसके आगे राहु चौथे स्थान में, लेकिन आठवें स्थान में जो ग्रह हैं उन पर बहुत जो उनको ध्यान से देखने की आवश्यकता है। जो आठवें स्थान में सूर्य की राशि है सिंह, और इसका स्वामी चला गया है भाग्य स्थान में, नौवें स्थान में, और नौवें स्थान का स्वामी बुध वह चला गया आठवें स्थान में, यानी कि जन्मपत्री में जो भाग्य स्थान और अष्टम स्थान का परिवर्तन योग है। अष्टमेश भाग्य स्थान में, भाग्येश अष्टम में, तो यह भाग्य स्थान के लिए खराब हुआ यह योग, क्योंकि जो भाग्य स्थान का स्वामी अपने से बारहवें में गया और आठवें स्थान का स्वामी अपने से दूसरे में गया। अपने से दूसरे में जाना लाभदायक है, अपने से बारहवें में जाना हानिकारक है। और ये भाग्येश और जो अष्टमेश का संबंध हुआ, अष्टम स्थान मतलब जो रुकावट देने वाला, परेशानी देने वाला, तो यह संबंध आपस में खराब हुआ। किसके लिए? बुध ग्रह के लिए, भाग्य के लिए। जो भाग्य कुछ ना कुछ देना चाहता है, और बुध ग्रह क्या है इसमें छठे स्थान और भाग्य स्थान का स्वामी, भाग्य स्थान का स्वामी बहुत कुछ दे सकता है जीवन में। अगर बाकी ग्रह नहीं भी दे रहे हों तो वह दे सकता है। वैसे भी भाग्य स्थान का स्वामी जब बुध ग्रह 26 डिग्री है, बलवान है, कोई उससे जो अंशों में कमी नहीं है, परंतु जो वहां पर अष्टमेश सूर्य चला गया वह जीरो डिग्री है, वह कुछ भी देने की स्थिति में नहीं है। एक केवल परिवर्तन की स्थिति है ग्रह की, यानी कि जीरो डिग्री उनचास मिनट सूर्य का 24 घंटे पहले भी परिवर्तन नहीं हुआ, उससे जो इसी उससे पहले पहले ही परिवर्तन हुआ है। तो जो आगे परिस्थिति देखते हैं, यहाँ पर है मंगल, शुक्र और बुध। शुक्र है जीरो डिग्री बत्तीस मिनट, यानी कि एक डिग्री से भी कम, तो उसके अंदर ताकत नहीं है। न शुक्र बलवान हुआ और बुध जो अष्टम में आने के कारण कमजोर हो गया, और तो शुक्र का फल नहीं मिलेगा, जीरो डिग्री है तो कोई विशेष फल की हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं। और इसी तरीके से सूर्य का जो फल बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि वह भी एक डिग्री से भी कम है, जीरो उनचास है, तो वह फल नहीं मिलेगा। उसके आगे देखते हैं जो दसम स्थान में चंद्रमा और केतु। केतु अस्थिरता देता है, मानसिक अशांति अस्थिरता देता है। चंद्रमा है सात डिग्री, सात डिग्री ठीक है, तकलीफ वाली बात नहीं है, परंतु चंद्रमा यहाँ पर दिग्बल से हीन होता है, उसके अंदर ताकत नहीं है, इसलिए जो यह यहाँ पर भाग्य वृद्धि नहीं दे सकता। चंद्रमा भाग्य का सामान्य कारक है और यहाँ पर क्या है, ये सप्तमेश है जन्म कुंडली में। सप्तमेश यानी कि दोस्ती, दाम्पत्य जीवन और पार्टनरशिप के स्थान का स्वामी। तो ना दोस्ती चलेगी, ना दाम्पत्य जीवन चलेगा, ना पार्टनरशिप चलेगी, क्योंकि चंद्रमा दिग्बल से हीन हो गया। इसके अलावा चंद्रमा पाप कर्तरी योग में है। एक तरफ शनि है, दूसरी तरफ सूर्य है, दोनों पाप ग्रह की श्रेणी में आते हैं। और ना शनि में पावर है, ना सूर्य में पावर है, दोनों अशुभता का ही प्रभाव देंगे। तो यह क्या हुआ, दाम्पत्य जीवन के लिए खराब हुआ। और दाम्पत्य जीवन का कारक ग्रह जो है पुरुष के लिए शुक्र, जीरो डिग्री बत्तीस मिनट। तो जो जो कारक ग्रह है उसमें भी कुछ देने की क्षमता नहीं है, और जो सप्तमेश है उसके अंदर भी कुछ देने की क्षमता नहीं हुई। तो कुल मिलाकर यह सप्तम स्थान के लिए सब हानिकारक हुआ। सप्तम का जो कारकत्व है उसके लिए हानिकारक हुआ। ना दोस्ती चलेगी, ना दाम्पत्य जीवन चलेगा, ना पार्टनरशिप चलेगी। अब हमने उसके आगे देखा शनि जीरो डिग्री। शनि क्या है? लग्नेश और धन स्थान का स्वामी है। तो लगन का स्वामी जो है शनि जीरो डिग्री दो मिनट, बिल्कुल भी उसके अंदर पावर नहीं। तो लगन क्या है? स्वास्थ्य का जो एक जनरल जो हम देखते हैं स्वास्थ्य का आ, सिस्टम, उसमें कोई ताकत नहीं है। तो जो स्वास्थ्य में खराबी का योग हुआ, गुरु ग्रह वहां पर पहले से ही नीच राशि में है, तो स्वास्थ्य में परेशानी अवश्यंभावी है, कमजोर रहेगा, हमेशा बीमार रहेगा, परेशान रहेगा। कोई बचाने वाला ग्रह नहीं है, बचाने वाला होता तो तब भी कुछ ना कुछ लाभ की स्थिति हो सकती थी। यहाँ पर किसी ग्रह की दृष्टि भी नहीं है लगन पर, और लग्नेश पर देखते हैं, लग्नेश पर भी आ, केवल मंगल की दृष्टि है और अपने घर पर दृष्टि है, परंतु शनि के लिए मंगल लाभदायक नहीं होता, इसलिए कोई वहाँ पर लाभदायक स्थिति नहीं हुई। तो कुल मिलाकर हमें देखने से जो स्वास्थ्य की खराबी, परमानेंट खराबी, बार बार खराबी, कभी कोई परेशानी, कभी कोई परेशानी, कभी शनि ग्रह से संबंधित परेशानी, कभी शुक्र ग्रह से संबंधित परेशानी, कभी सूर्य से संबंधित परेशानी। तो जब हम उपाय देखेंगे तो हमको उतनी ज़्यादा बुद्धि लगाकर काम करना पड़ेगा, लेकिन पहले देखते हैं क्या क्या परेशानियां हैं। स्वास्थ्य की परेशानी, दूसरा दाम्पत्य जीवन पूछा, दाम्पत्य जीवन में परेशानी, और फिर बिजनेस, बिजनेस के लिए दसम स्थान, दसम स्थान का स्वामी शुक्र जीरो डिग्री बत्तीस मिनट और अष्टम स्थान में, यानी कि उसमें भी पावर नहीं, ना व्यवसाय में परेशानी। तो ऐसे आदमी का क्या होगा? वह धीरे धीरे अपने माता पिता की संपत्ति को खराब करेगा, धन डुबोएगा, जिस काम में भी हाथ डालेगा, भले दूसरे आदमी लोहे से सोना बना रहे हों, वह सोने से लोहा ही बनाएगा, वह कुछ फायदा नहीं कर सकता। तो ऐसा व्यक्ति कभी भी आलू से सोना बनाने की मशीन तो लगा ही नहीं सकता। तो वह कुछ भी जो सोने को सोना रख ले वह बड़ी बात है, वह वह भी नहीं कर सकता, क्योंकि जहां भी काम करेगा तो उसमें नुकसान ही बैठेगा। इसलिए कोई जो लाभदायक स्थिति नहीं है, कहीं भी लाभदायक स्थिति नहीं दिखती। ऐसे व्यक्ति को शुरू से ही उपाय के सहारे चलना पड़ता है, ताकि एक एक कदम आगे बढ़े और जहां पर बढ़ा है वहां पर अपने को रोके, फिर आगे बढ़े, फिर अपने को वहां पर स्थिर करे। नहीं तो क्या करेगा कि जैसे कदम आगे बढ़ेगा फिर पीछे आएगा, फिर आगे बढ़ेगा फिर पीछे आएगा, तो सारा जीवन उसी पर ही चलता रहेगा। तो कुल मिलाकर हमने जो देखा, जो परिवर्तन योग भी खराब है, और जो ना लग्नेश में बल है, ना सप्तमेश में बल है, ना दसमेश में बल है, तो इन सब ग्रहों की स्थिति खराब हुई। अब हमें देखना है कि हम ऐसा क्या उपाय करें जो ग्रह स्थिति को मजबूत बनाए। ग्रह स्थिति मजबूत कैसे हो सकती है? मकर लगन है, मकर लगन में हमें देखना है लग्नेश शनि, शनि के लिए बल आवश्यक है। शनि दो जीरो डिग्री दो मिनट है, बलवान नहीं है, तो शनि को बल देना है। पंचमेश शुक्र, शुक्र क्या है? जीरो डिग्री और उनतालीस मिनट, तो शुक्र में भी कोई बल नहीं है, शुक्र को बलवान करना है। उधर से बुध है, तो बुध भी अष्टम में है, जितना बली उसको होना चाहिए उतना बली नहीं है। कुल मिलाकर परिस्थितियां बहुत अनुकूल नहीं हैं, परंतु जो हमें व्यक्ति को आगे बढ़ाना है तो कुछ ना कुछ ठीक से उपाय हमें सुझाना पड़ेगा। तो व्यक्ति को चाहिए क्या, सारा जीवन उसे गुजारना है, दाम्पत्य जीवन भी अच्छा होना चाहिए, व्यवसाय भी अच्छा होना चाहिए, स्वास्थ्य भी ठीक होना चाहिए। इस सब के लिए जो माइनस पॉइंट है, माइनस पॉइंट हमने देखा क्या है, शनि है जीरो डिग्री दो मिनट, शुक्र है जो जीरो डिग्री और उनतालीस मिनट, कोई वैसा नहीं है, सूर्य भी जीरो उनचास है। सूर्य के लिए हम क्या करेंगे, मंत्र पाठ, अष्टमी से भाग्य स्थान में सूर्य का ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र पाठ करेंगे, इससे काम चलाएंगे। और अगर आवश्यक हुआ तो सूर्य का दान कर सकते हैं हम, अन्नदान करेंगे, आटा, गेहूं, गुड़, जो भी हम करना चाहें। रविवार को दिन के समय इस लगन में सूर्य कारक ग्रह नहीं है, अकारक ग्रह है, इसलिए सूर्य का दान करना लाभदायक रहेगा। रविवार को दिन के समय कहीं भी भंडारे में, गुरुद्वारे में, अंध विद्यालय में या ऐसे स्थान पर जहां पर सामूहिक भोजन होता है वहां पर अन्नदान करें, साथ में कुछ दक्षिणा भी दें, तो सूर्य उससे ठीक होगा। अब जो बाकी की परिस्थितियां हैं हमारी, वह कैसे ठीक होंगी? लग्नेश, पंचमेश और जो भाग्येश है, इनके रत्नों को धारण करके करवाकर हम व्यक्ति को बल दे सकते हैं, व्यक्ति के सामर्थ्य को बल दे सकते हैं, उसके शरीर को, उसके जो योजना शक्ति को, उसके भाग्य को, स्वास्थ्य, भाग्य, योजना बनाने की उसकी क्षमता, ये सारी चीज़ें मजबूत होंगी तो वो सारा का सारा काम अच्छे तरीके से कार्यान्वित हो सकेगा और वह प्रगति कर सकेगा। तो स्वास्थ्य के लिए क्या चाहिए हमें? शनि का रतन या उपरतन नीलम या उसका उपरतन नीली। और यहाँ पर शुक्र, शुक्र का उपरतन शुक्र का रत्न होता है हीरा, हीरा पहने, और नहीं तो उसके लिए सबसे अच्छा जो रत्न होता है वह होता है सफ़ेद पुखराज, बिल्कुल वाइट लहरी पुखराज एकदम, और कुछ बड़ा भी मिलता है, अच्छा भी मिलता है, और एकदम क्लियर कट हमारे अनुभव में हमने लगातार पाया है कि जिस जिसको शुक्र के ग्रह के लिए हमने सफ़ेद पुखराज पहनाया है उसका निरंतर लाभ हुआ है, आर्थिक स्थिति बेहतर हुई है और स्वास्थ्य भी बेहतर हुआ है। जो पंचम स्थान में है, योजना बनाने की जो शक्ति बढ़ेगी और योजना को कार्यान्वित करने की शक्ति बढ़ेगी। सबसे जरूरी चीज है, आप सोचते हैं, सोचें और उसको इम्प्लीमेंट करें, पूरा करें। पूरा करने की ताकत चाहिए तो वह यहाँ से आएगी, शुक्र को बल देने से आएगी इस जन्मपत्री में। और फिर भाग्येश, जो भाग्यस्थान का जो स्वामी ग्रह है, जो इसमें हम पन्ना इस्तेमाल कर सकते हैं, लाभदायक रहेगा। और जो इसमें यंत्र कौन सा इस्तेमाल करें, शुक्र ग्रह का यंत्र, शुक्र तेजस्वी लाकेट, शुक्र को बल देना पड़ेगा क्योंकि दाम्पत्य जीवन भी चलाना है, दाम्पत्य जीवन का कारक है, दोस्ती दाम्पत्य जीवन पार्टनरशिप चलेगी, सहयोग मिलेगा दूसरे व्यक्तियों से, तभी इसका ऐसे व्यक्ति का काम होगा। शुक्र तेजस्वी लाकेट लगाएं और चांदी में पहने, जो सफ़ेद धातु में, और उसमें जो रत्न क्या इस्तेमाल करें, बीच में सफ़ेद पुखराज और एक तरफ जो पन्ना, दूसरी तरफ नीलम। तो निश्चित तौर पर ऐसे व्यक्ति की भाग्य वृद्धि होगी। और अगर आप इतना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो फिर जो अलेक्जेंडर, सफ़ेद पुखराज और पन्ना या उसका उपरत्न जो भी चाहें वैसा इस्तेमाल करें, उससे भी निश्चित लाभ मिलेगा। परंतु अगर अच्छे रत्न इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा लाभ मिलेगा और निश्चित लाभ मिलेगा, गारंटी है। और अगर जो अच्छी चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे तो बल ज़्यादा नहीं मिलेगा। अब देखते हैं दशा क्या चल रही है। शनि की दशा है एक तीन उन्नीस से एक तीन अड़तीस, और शनि ग्रह में देने की क्षमता नहीं है। शनि लग्ने से धन स्थान का स्वामी है, ना धन देगा, देने की सामर्थ्य है, ना ही स्वास्थ्य ठीक रखने की सामर्थ्य है। इसीलिए हमने जो शनि ग्रह को बल देने के लिए बोला है, उन्नीस साल की महादशा होती है, एक तीन उन्नीस से चालू हुई, एक तीन अड़तीस तक चलेगी। तो जो यह उन्नीस साल की दशा जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो भी सारा खेल आदमी का अप जाने का या डाउन जाने का इसी दशा में हो जाएगा। वर्तमान में शनि में शनि की दशा चल रही है, इसलिए इसका उपाय करना और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि स्वास्थ्य भी जो हमें देखना पड़ेगा और धन भी देखना पड़ेगा। तो कुल मिलाकर हमने देखा ना आर्थिक स्थिति बेहतर हुई, ना दाम्पत्य जीवन चलने का योग हुआ, और ना ही जो व्यवसाय चलने का योग हुआ। सारी परेशानियां उपाय के तौर पर, एक तो हमने बता दिया शुक्र तेजस्वी लाकेट और उसमें जो रत्न लगाने हैं वह क्लियर हो गया। दूसरी बात, जो सप्तमेश पाप कर्तरी योग में चला गया, चंद्रमा दसम स्थान में दिग्बल से हीन भी, राहु केतु से पीड़ित भी और पाप कर्तरी योग में भी, तो ऐसे में भगवान विष्णु की पूजा ओम श्री विष्णवे नमः और बरगद की परिक्रमा ही लाभदायक है। पूर्णिमा वाले दिन बरगद के पेड़ पर एक लोटा पानी चढ़ाएं, तीन बार कलावा लपेटें, 108 परिक्रमा करें, ओम श्री विष्णु नमः मंत्र पाठ करें। बाद में हर रोज ओम श्री विष्णु नमः मंत्र पाठ करें। मूनस्टोन की माला से निश्चित लाभ मिलेगा। सिर्फ यही उपाय ही ऐसे व्यक्ति को बचा सकते हैं, और नहीं तो इधर उधर भटकता रहेगा, कभी तांत्रिकों के पास, कभी ज्योतिषियों के पास, कभी कहीं कभी कहीं, या अपने उपाय करता रहेगा, दवाई खाता रहेगा, कुछ भी करता रहेगा, ना शरीर में ताकत आएगी, ना स्वास्थ्य ठीक होगा, ना काम बनेगा, क्योंकि ग्रहों में बल ही नहीं है। जब एक जो व्यक्ति में ना लेने की क्षमता है, ना ही कोई जब आशीर्वाद देता है तो उसको अपने तक रोक के रखने की क्षमता है, इसलिए वह प्रगति नहीं कर पाएगा। तो साफ और स्पष्ट है, जो उपाय बताया है उसके अनुसार चलें, और अगर समझ में नहीं आया हो तो हमें कमेंट्स में लिख दें, हम दोबारा से समझाने की कोशिश करेंगे। इससे अच्छा और बेहतर मैं समझता हूँ नहीं समझाया जा सकता है। और आ, अगर आपको विश्लेषण पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि जो इस तरीके से समझाने वाले सिस्टम की और ज़्यादा प्रगति हो, ज़्यादा से ज़्यादा फैले और अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा सकें, इसे सीख सकें और पूछ सकें और इसका लाभ उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद अंत तक देखने के लिए।